ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। दोस्तों strength of material सीरीज चल रही है, जो भी कंटेंट अब तक आपको पढ़ाया गया है और आगे इस वीडियो में पढ़ाया जाने वाला है दोस्तों, वो कंटेंट सभी आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहें तो फोटो कॉपी करा सकते हैं। दोस्तों यदि आपका कोई कंपटीशन से रिलेटेड डाउट है तो आप हमसे कमेंट कर पूछ सकते हैं। दोस्तों आप चाहें तो हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन चेक करें दोस्तों, आपको कॉन्टैक्ट लिंक मिल जाएगी, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो दोस्त हमें इस हमारे एफर्ट के लिए सपोर्ट करना चाहता है वो दोस्त हमें इस नंबर पर पेमेंट कर सकता है दोस्तों, एट यूपीआई या एट पेटीएम लगाकर। जो दोस्त पेमेंट या सपोर्ट देने में समर्थ नहीं है वो दोस्त हमें like share एंड subscribe कर कर भी सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों आपका सपोर्ट बहुत मैटर करता है। दोस्तों इससे पिछली वीडियो में हम प्रेशर वेसल thin cylinder पढ़ रहे हैं। दोस्तों इसमें थिन प्रेशर वेसल होता है और दूसरा थिक प्रेशर वेसल होता है, या प्रेशर सिलेंडर कह सकते हैं दोस्तों आप इसको, thin cylinder. हम इसमें thin cylinder की स्टडी कर रहे हैं दोस्तों। ये थिक और थिक और या थिन हो, इसको किस प्रकार अलग अलग विभागों में बांटा गया है दोस्तों, इस थिकनेस की वजह से जो ये टी है इसलिए इसका क्लासिफिकेशन हुआ है दोस्तों डी और टी के रेशियो के हिसाब से। आप देख सकते हैं दोस्तों डी बाई ट्वेंटी है दोस्तों ये। इससे यदि टी बड़ा होता है दोस्तों वो थिक प्रेशर वेसल कंसिडर किया जाता है इस प्रकार, और जो ऊपर है दोस्तों वो रेशियो थिन प्रेशर वेसल में काउंट किए जाएंगे। जो ये इसकी सरकमफेरेंस होती है दोस्तों, इसकी थिकनेस से ये क्लासीफाई होते हैं दोस्तों। thin cylinder प्रेशर वेसल आप देख सकते हैं दोस्तों, ये प्रेशर वेसल है, इसमें प्रेशर लग रहा है दोस्तों किसी फ्लूइड की वजह से जो इसमें भरा हुआ है किसी प्रेशर पर दोस्तों, उससे चारों तरफ इसके फोर्स लग रहा है पी जिसको प्रदर्शित किया है दोस्तों। ये सभी दिशाओं में समान लगता है पास्कल लॉ से, जैसा आप देख सकते हैं डायग्राम में बना हुआ है इस प्रकार दोस्तों। इसका सेक्शन कट कर लिया हमने दोस्तों, इसको बीच में से काट लेते हैं और नीचे से साइड में से हाफ भी कर देते हैं। इसको दो तरह से काटा जा सकता है दोस्तों, अलोंग लेंथ काटा जा सकता है और जो hoop stress है दोस्तों वो इसके हुप को आधा करके काटा जा सकता है। आप देख सकते हैं अलोंग लेंथ काटेंगे दोस्तों इसको तो इस प्रकार पी प्रेशर लगेगा दोस्तों। लेफ्ट हैंड साइड का डायग्राम है, इसको कट करके राइट हैंड साइड डायग्राम आप देखेंगे दोस्तों, जो स्ट्रेस मटेरियल में लगेगा वो अंदर लग रहा है प्रेशर या लोड है दोस्तों, इससे फोर्स लग रहा है, इस सरफेस पर लग रहा है इस पर, और जितना मटेरियल का सरफेस होगा दोस्तों ये इक्विलिब्रियम कंडीशन करेंगे इन दोनों की, तो हमें sigma L is equal to P D upon forty प्राप्त हुआ था दोस्तों, जैसा हम पिछली वीडियो में देख चुके हैं। जैसा कि दोस्तों पिछली वीडियो में हम इस सेक्शन पर जैसा कि लेंथ पर काटा गया है इसको इस प्रकार काटेंगे तो हमें स्ट्रेस प्राप्त होगा दोस्तों, वो हमने फाइंड आउट कर लिया है। अब हम इस प्रकार यदि इसे काटा जाए जो दोस्तों hoop stress होगी इस प्रकार मिलती है, इससे हमें कितनी कैलकुलेशन मिलेगी, कितना स्ट्रेस काउंट करेंगे दोस्तों हम वो कैलकुलेशन करके अभी पता चल जाएगा। इस डायग्राम से आप समझ सकते हैं दोस्तों ये सिलेंडर है, इस प्रकार दो रूपों से इसे काटा जा रहा है और हम स्ट्रेस काउंट कर रहे हैं दोस्तों।
चलिए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं सरकमफेरेंशियल और hoop stress के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, पीछे आप देख चुके हैं डायग्राम में, ये 119 पेज है दोस्तों strength of material का। ये जो सिलेंडर है दोस्तों अपना, ये प्रेशर वेसल इस प्रकार का है, इसको इस प्रकार कट कर लिया तो अपने पास सिर्फ ऊपर का सेक्शन बचा हुआ है और जो स्ट्रेस नीचे लग रही है दोस्तों इसे ही हम काउंट कर रहे हैं। और इसका क्रॉस सेक्शन है दोस्तों, यदि इधर से देखते हैं हम इसको तो इसका ये क्रॉस सेक्शन है दोस्तों इस प्रकार नज़र आएगा। इस प्रकार आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें प्रेशर लग रहा है और प्रेशर ऊपर की तरफ कार्य कर रहा है दोस्तों, इस प्रकार घुमावदार, इस प्रकार इस पर प्रेशर लग रहा है दोस्तों, उससे ये फोर्स लग रहा है पी। और नीचे जो दोस्तों मटेरियल है, जो आप इसको इस प्रकार समझ सकते हैं, ये मटेरियल इस प्रकार होगा पीछे की तरफ, इसके पूरे मटेरियल पर इस सतह पर स्ट्रेस लग रहा है दोस्तों नीचे की तरफ, और इतना ही इधर की तरफ लग रहा है दोस्तों। इस स्ट्रेस को सिग्मा सी से प्रदर्शित किया गया है दोस्तों। ये स्ट्रेस सिग्मा सी टोटल जो स्ट्रेस लग रहा है दोस्तों, और ये ऊपर फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, तो इसलिए दोस्तों हम कह सकते हैं समेशन कर लेंगे दोस्तों, जो ऊपर की तरफ फोर्स लग रहे हैं उनका सिग्मा, आप यहाँ देखेंगे sigma F Y is equal to zero, जो वर्टिकल फोर्स लग रहे हैं दोस्तों वो सभी को जीरो के बराबर कर लेंगे हम इक्विलिब्रियम कंडीशन से। इस प्रकार दोस्तों sigma C into two L T is equal to P into D L, ये दोस्तों इक्वेशन प्राप्त होती है। ये किस प्रकार प्राप्त होती है, ये सिग्मा सी है दोस्तों, सिग्मा सी लग रहा है, ये जो स्ट्रेस लग रहा है दोस्तों। अब इसका एरिया कितना है दोस्तों, जो एरिया है जो इसका पीछे तक इसकी लेंथ कितनी है एल दोस्तों, और इसकी थिकनेस कितनी है टी। तो इसका जो एरिया है दोस्तों इस स्ट्रिप का, वो एरिया एल टी के बराबर होगा। इतना ही एरिया दोस्तों इधर साइड वाली जो स्ट्रिप होगी इस मटेरियल की, उसका भी एरिया इतना होगा, इसलिए इसको दुगना कर दिया है दोस्तों। इस प्रकार यह आया है sigma C into two L T is equal to P into D L. अब ये दोस्तों पी क्या है, फोर्स जो ऊपर की तरफ लग रहा है दोस्तों ये, और डी एल दोस्तों इसका डायमीटर डी है, और एल दोस्तों इसकी लेंथ है, आप समझ सकते हैं ये इसकी लेंथ है, पीछे की तरफ जो जा रही है वो एल लेंथ है, और इसका डायमीटर है दोस्तों। तो इस प्रकार हमें ये प्रोजेक्टेड एरिया मिलता है इसका, इस पर स्ट्रेस लगेगा दोस्तों, इस पर प्रेशर या फोर्स लगेगा, उससे हमें स्ट्रेस मिलेगा दोस्तों, वो हमने पी इंटू डी एल के बराबर लिख दिया है। तो ये प्रोजेक्टेड एरिया काउंट करते हैं दोस्तों यदि इस प्रकार फोर्स या स्ट्रेस लग रहा हो तो। ये दोस्तों प्रैक्टिकल से प्रूवन स्टेट होती है दोस्तों जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, ये एक्यूरेट कैलकुलेशन देता है इस प्रकार, तो हम इसको आगे सॉल्व कर सकते हैं। तो sigma C, sigma C is equal to P D upon two T, इस प्रकार दोस्तों हमें टू टी प्राप्त होता है। जो दोस्तों आपको ये सरकमफेरेंस परिधि नज़र आ रही है दोस्तों, इसे हुप या घेरा या छल्ला कहते हैं दोस्तों। इसे कट कर लिया है इसलिए इसको hoop stress के नाम से भी जाना जाता है।
अब इसी का दोस्तों जो अब तक हमने कैलकुलेट कर लिए, इसका हम मोर सर्किल बनाते हैं दोस्तों। सिग्मा वन क्या है दोस्तों, सिग्मा सी, सिग्मा वन हम सिग्मा सी ले रहे हैं दोस्तों। सिग्मा टू सिग्मा एल के बराबर ले रहे हैं। सिग्मा थ्री दोस्तों जो कि हम काउंट नहीं कर रहे हैं क्योंकि इग्नोर कर दिया, वो जीरो के बराबर होती है, बहुत कम लेंथ होती है। हम कह रहे थे आपको पिछली वीडियो में कि आने वाली वीडियो में जानकारी देंगे दोस्तों, इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे जिससे आपको समझ में आ जाएगा सिग्मा थ्री को जीरो क्यों लिया जा रहा है। इस प्रकार दोस्तों अब इनका हम मोर सर्किल बनाते हैं तो हम सिग्मा वन यहाँ प्रदर्शित कर लेते हैं। जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों सिग्मा वन यहाँ और सिग्मा टू यहाँ, तो इनका दोस्तों इसमें शेयर स्ट्रेस हम काउंट नहीं कर रहे हैं, इन दोनों को मिला देते हैं, इससे हमें मोर सर्किल प्राप्त हो जाता है जिससे टाउ मिल जाता है दोस्तों हमको। और जो तीसरा स्ट्रेस है जीरो, उसको हम जीरो मान रहे हैं दोस्तों, यहाँ वैल्यू पुट नहीं कर रखी है, जीरो या आप कुछ ले सकते हैं, बहुत छोटी वैल्यू होगी दोस्तों, आप चाहें तो ले सकते हैं, उससे इतना मतलब होगा ये थोड़ा इधर की तरफ खिसक जाएगा डायग्राम है जो इसका। अब ये जीरो के पास जा रहा है सर्किल, यदि आप कुछ वैल्यू लेंगे तो इसमें माइनर अंतर आएगा दोस्तों, क्योंकि इस स्ट्रेस की वैल्यू बहुत कम होती है। इस प्रकार, इस प्रकार बन जाएगा वो। और जो इससे हमें ये स्ट्रेस मिलेगा दोस्तों, शियर स्ट्रेस, ये एब्सोल्यूट स्ट्रेस होगा दोस्तों। इस प्रकार सिग्मा मैक्सिमम काउंट करते हैं दोस्तों हम, सिग्मा जो होता है प्रिंसिपल स्ट्रेस काउंट करते हैं उस प्रकार से दोस्तों सिग्मा मैक्सिमम सिग्मा वन के बराबर होगा, क्योंकि इससे ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है दोस्तों, तो हमें ये सिग्मा वन मिल गया है पी इंटू डी बटे टू टी। इस प्रकार दोस्तों ये सिग्मा वन हमें मिल गया है लोड स्ट्रेस। ये दोस्तों अभी हमने देखा था ये ऊपर जो लगा हुआ स्ट्रेस उसके बराबर होता है, जो अभी आपने देखा था, ये रहा पी डी बटे टू टी, ये सिग्मा सी इसी के बराबर है दोस्तों। इस प्रकार ये हमने सिग्मा मैक्सिमम प्राप्त कर लिया दोस्तों। इससे आगे हम सॉल्व करते हैं टाउ मैक्सिमम इन प्लेन दोस्तों। हम टाउ मैक्सिमम इन प्लेन ज्ञात कर रहे हैं दोस्तों, तो प्लेन क्या है, टू डी वाला प्लेन जिस पर हम कार्य कर रहे हैं दोस्तों, उस पर हम मैक्सिमम स्ट्रेस निकालेंगे टाउ। तो हमें दोस्तों ये इस प्लेन पर ये और ये, ये अलग प्लेन पर है दोस्तों, बाहर वाला जो सर्किल मिल रहा है ये एब्सोल्यूट है। अब आप प्लेन पर कह सकते हैं इसको tau maximum in plane sigma one minus sigma two बटे टू, जैसा कि हम जानते हैं दोस्तों। इस प्रकार शियर स्ट्रेस निकाला जाता है। इस प्रकार इनकी हम वैल्यू पुट कर देंगे, जो कि पिछली वीडियो में आपने देखी थी दोस्तों, पिछले पेज में रहे। ये दोस्तों जो वैल्यू आई है ये सिग्मा वन की वैल्यू है दोस्तों, जो सिग्मा सी के बराबर है, और जो दूसरी ये वैल्यू है दोस्तों ये सिग्मा टू या सिग्मा एल के बराबर है, जैसा कि हम पिछले पेज में जान चुके हैं दोस्तों। इनकी वैल्यू डिटेल में आप चाहें तो पिछला वीडियो देख सकते हैं या पिछला पेज आपके पास नोट्स हैं तो आप देख सकते हैं, वहाँ से ये वैल्यू आई है। इसको बटे टू कर देंगे तो हमें tau maximum in plane P D बटे एट टी मिलता है दोस्तों, ये वैल्यू मिलती है इसकी।
इसको अभी ऊपर लेके आते हैं आपके लिए। ये, ये वैल्यू इसकी मिलती है दोस्तों टाउ मैक्सिमम प्लेन, तो हमें मिलता है एट डी बटे पी डी बटे एट टी। इस प्रकार दोस्तों अब टाउ मैक्सिमम काउंट करने के लिए जो दोस्तों एब्सोल्यूट अपना शेयर स्ट्रेस मिल रहा है उसे काउंट करने के लिए हम जो एक जीरो पे मिल रहा है एक स्ट्रेस, तीसरा स्ट्रेस इसे काउंट कर रहे थे जीरो और मैक्सिमम सिग्मा वन है दोस्तों, इनका अंतर निकालेंगे बटे टू कर देंगे दोस्तों तो हमें टाउ मैक्सिमम प्राप्त होता है, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं इस प्रकार। तो हमें ये टाउ मैक्सिमम पी डी बटे फोर टी के बराबर प्राप्त होता है दोस्तों। अब आप जान लीजिए कि ये तीसरा स्ट्रेस हम काउंट क्यों नहीं करते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, जो आपको sigma R is less than less than कर रखा है दोस्तों, बहुत कम है sigma L and sigma C के सी से, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ आपको दिखाई दे रहा है जो ये इक्वेशन डली हुई है, ये नोट डला हुआ है इसे। इफ वी टेक डी और टी का रेशियो दोस्तों हम हंड्रेड लेते हैं तो हम जानते हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं sigma L is equal to P D upon forty होता है दोस्तों। इसी प्रकार सिग्मा टी पी डी बटे टू टी होता है। तो सिग्मा आर किसके बराबर होता है दोस्तों, जो प्रेशर या फोर्स अंदर से लग रहा है दोस्तों उसके बराबर होता है। तो आप दोस्तों ये डी बाई टी का रेशियो हमने हंड्रेड ले लिया है तो ये वैल्यू पुट करते हैं तो हमें सिग्मा एल, आप यहाँ डी बाई टी का रेशियो कर देंगे दोस्तों, इसके इन टू हंड्रेड हो जाएगा तो चार से सौ कट जाएगा, इस प्रकार पच्चीस आता है दोस्तों, ये ट्वेंटी फाइव आ गया है। Sigma L is equal to twenty five P और सिग्मा दोस्तों ये सिग्मा सी इसी प्रकार fifty P and sigma R दोस्तों पी के बराबर मिलेगा, अर्थात पच्चीस गुना और पचास गुना वैल्यू है दोस्तों सिग्मा एल और सिग्मा सी की, और जबकि सिग्मा आर की जो वैल्यू है दोस्तों वो ओनली पी है, इसलिए दैट्स वाई इग्नोर्ड, इसलिए इसको हमने इग्नोर कर दिया दोस्तों क्योंकि ये वैल्यू बहुत कम है। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। यदि फिर भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं दोस्तों, आप चाहें तो हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल पर प्यार बनाए रखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।